आज मैं आपके स्मक्ष पूछता हूँ आपके दर्शकों और पाठकों से, क्या यूपी में अब कोई दंगे हो रहे हैं? जब उत्राखंड का चुनाव था तो कित्रे दंगे उत्राखंड में हुए, एक साल पहले तक? क्या आप कोई उत्राखंड में दंगा हो रहा है जब यूपी और उत्राखंड में चुनाव था तो राजस्तान में कोई दंगे हुए थे कोई नहीं हुए अब एक साल में राजस्तान में चुनाव है तो राजस्तान में दंगे शुरू हो गए है देशवासियों समझी है ये करवा कौन रहा है ये धार्मिक तुष्टी करण की नीती भारतिये जनता पार्टी का तकिया कलाम है ये उनका मूल मंतर है क्योंकि वो ये नहीं पूछने देंगे के चिरंजीवी स्कीम में देश की पहली सरकार राजस्थान की कॉंग्रेस सरकार है जहां हर व्यक्ति का इलाज मुफ्थ है मुझे देश में कोई ऐसी सरकार या प्रांट बताईए जहां हर व्यक्ति का इलाज मुफ्थ हो देश में कोई ऐसी सरकार बताईए जहां पर करमचारियों के कल्यान के लिए नायाब किसम की पेंशन स्कीम लागू की गई हो देश में कोई ऐसी सरकार या प्रांट बताईए जहां हर व्यक्ति का बीमा सरकार ने करवा दिया हो वो भी दस दस पांच पांच लाख रूपिये का मुझे देश में कोई ऐसी सरकार बताईए 36 गड़ को छोड़ कर जहां बगैर जमीन वाले खेत मजदूर जो अनुसूचित जाती और पिछड़े वर्गों के लोग हैं उनको सरकार हर माह पैसा देती हो कोई ऐसी सरकार बताईए देश में ऐसी प्रांथ की सरकार जहां किसान को प्रांथ की सरकार मासिक पैसा देती हो यह सवाल इसलिए सामने नहीं आ पा रहे क्योंकि भाजप्पा के लिए यह सवाल सही नहीं है उनके लिए हिंदू बनाम मुसल्मान नफरत और बटवारा यह उनका एजन्डा है और इसलिए जब जब चुनाव जहां जहां आएंगे अब करनाटक में शुरू हो गया विवाद चौदा महीने तक रहेगा उसके बाद कोई विवाद करनाटक में नहीं रहने वाला यह उनका मॉडल है राजनितिक मॉडल है भाजप्पा का गायब हो जाओ